हेलो गाइस, नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। इससे हम नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। Xin Qi जो अपने मुंह से कॉफी को भी बाहर निकाल देता है और उसके लैपटॉप पर वो कॉफी गिर जाती है। ये देखकर मीनू ही कहने लगती है कि तुम्हारा लैपटॉप तो काफी महंगा होगा, पर उसको बाद में पता लगता है कि लैपटॉप तो उसी का है। ये देखकर वो जल्दी से अपने लैपटॉप को साफ करने लगती है और इसी में Xin Qi उससे बात करने लगता है उसके प्रोजेक्ट के बारे में और कहने लगता है कि मैं तुम्हारे प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करने वाला हूँ और इसका कॉन्ट्रैक्ट भी तुम्हारी कंपनी तक पहुँच जाएगा और इस प्रोजेक्ट के साथ साथ मैं तुम्हें सिक्स मंथ का एक्स्ट्रा टाइम दे रहा हूँ ताकि तुम अच्छे से कर पाओ और किसी भी चीज को गलत ना करो। मीनू कहने लगती है कि नहीं नहीं मैं कुछ भी गलत नहीं करूंगी, मुझे एक्स्ट्रा टाइम नहीं चाहिए। पर Xin Qi कहते हैं कि मैं तो दूंगा एक्स्ट्रा टाइम, ना ही मैं प्रोजेक्ट के साथ कुछ गलत करना चाहता हूँ, ना ही डेवलपर के साथ करना चाहता हूँ। इनडायरेक्टली वो मिनहुई की बात कर रहा होता है और फिर मिनहुई कहने लगती है कि क्या तुम मेरे साथ मीटिंग नहीं करोगे जिसमें मैं तुम्हें अपना प्रोजेक्ट दिखा पाऊँ। Xin Qi कहते हैं कि अच्छा तुम ऐसा चाहते हो कि मैं तुम्हारे साथ मीटिंग करूँ तो ठीक है। इस बात पर मीनू कहती है कि नहीं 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 मैंने ऐसा कब कहा, मैं ऐसे भी ठीक हूँ। और इधर हमें शामो दिखाई जाती है जो स्विमिंग सीखने के लिए आ जाती है उसी जगह पर जहाँ पर चाची ही वहाँ का कोच होता है। वो तो फुल ऑन तैयार होकर आई होती है, पर चाची जो इसको देख भी नहीं रहा होता, उसको पता ही नहीं होता कि वो यहाँ पर आई है। वो काफी उसको बुलाने की कोशिश कर रही होती है पर चाची किसी और लड़की को स्विमिंग सिखा रहा होता है। ये देखने के बाद शामू वहाँ से गुस्से से जाने लगती है। तभी अचानक से चैन उसको आवाज देता है। ये सुनकर तो शामू वैसे डर जाती है और स्विमिंग पूल में गिर जाती है। उसको शामू बचाकर बाहर निकाल लेता है और शामू जो रेस्टोरेंट में जाने के बाद कहने लगती है कि दो घंटे लगाकर मैंने मेकअप किया तो और अब कुछ भी नहीं रहा। तो जब वो बाहर आती है तो शामू उसका बाहर वेट कर रहा होता है। शामू जैसे आती है चैन उसे सॉरी करने लगता है। शामू उसकी बातें सुनने के बाद उसे माफ कर देती है। चैन कहने लगता है कि क्या तुम मुझे माफ करने के लिए यहाँ तक आई हो? तो वह कहती है कि नहीं नहीं ऐसी कोई बात नहीं है, तुम्हारी चीज एक मेरे घर पर रह गई थी, वो मैं देने के लिए आई हूँ। चैन तो सोचने लगता है कि मेरा कुछ रह भी गया था। तो शामू उसकी वो वाली चीज उसको वापस देने लगती है। ये देखकर चैन कहता है कि ये तो मैंने बास्केट में फेंक दी थी। और यही से हमें फ्लैशबैक दिखाया जाता है जिसमें शामू बास्केट को देखने लगती है कि कोई ना कोई तो इसकी चीज मिल जाए। तो फाइनली उसको वही वाली चीज मिल जाती है जिसे वो देने के लिए यहाँ आई थी। और फिर कहती है कि मैं भी यहाँ पर स्विमिंग सीखूंगी। तो चैन कहते हैं कि ठीक है मैं ही तुम्हें स्विमिंग सिखाऊंगा। ये बातें सुनने के बाद शामू कहती है कि अभी स्विमिंग सीखते हैं ना, और उसको ये कहकर पीछे की तरफ धक्का दे देती है। और फिर हमें डॉक्टर जाओ दिखाए जाते हैं जो हॉस्पिटल में आते हैं। उसका पहले से ही याओजी वेट कर रही होती है। याओजी डॉक्टर जाओ के पास आकर कहने लगती है कि मैंने कल आपको मैसेज किया था, और ये सब बातें उसके दोस्त को भी साथ ही सुना रही होती है और कहने लगती है कि क्या मैंने गलत किया इसको मैसेज करके, मुझे जरूरत थी इसे कुछ मेडिसिन के बारे में पूछना था, आखिर मैं यहाँ पर फ्री में जॉब कर रही हूँ, क्या मेरा मैसेज करना गलत था? उसका दोस्त भी याओजी का ही साथ दे रहा होता है। डॉक्टर जाओ को तो समझ नहीं आ रहा होता, वो फिर उससे सॉरी करने लगता है। याओजी कहती है कि सॉरी तो मैंने तुम्हारी एक्सेप्ट कर ली है, पर तुम्हें अब मेरी बात माननी होगी, कल मेरे डैड का बर्थडे है तो डैड के लिए तुम्हें अच्छे से पता होगा कि उन्हें क्या चीज पसंद है, तो इसलिए तुम मेरे साथ जाओगे। और कंपनी में हमें मिनहुई और शामू दिखाई जाती है जिसको मिस्टर हान ने बुलाया होता है। मिस्टर हान जो कॉन्ट्रैक्ट पर साइन नहीं करे होता वो कहने लगते हैं कि मुझे तो पहले मिनहुई ये बताओ कि उसने तुम में इन्वेस्ट किया है या हमारी कंपनी में इन्वेस्ट किया है। ये बात सुनने के बाद शामू कहने लगती है कि आपको क्या लगता है कि हम कैसी लड़कियां हैं, जाहिर सी बात है हमारी कंपनी में इन्वेस्ट किया है ना, और आपने तो हमसे प्रॉमिस किया था कि हम अगर इन्वेस्टर को ले आते हैं तो आप साइन कर देंगे और हमारे प्रोजेक्ट को भी चलने देंगे।
अगर आपने ऐसा ना किया तो बाकी लोग आपसे देखकर क्या सीखेंगे कि आप एक झूठे और वो भी एक झूठे बन जाएंगे। यह सुनकर जल्दी से मिस्टर हान साइन करने लगते कहने लगते हैं कि मैंने कब कहा कि मैंने साइन नहीं करने। और साइन करवाने के बाद ये दोनों जब अपने ऑफिस में आ जाते हैं तो मिनहुई जो अभी भी अपना काम करने की सोच होती कंपनी में रहकर, ये सुनकर शामू कहने लगती है कि तुम्हें चोचो को बाहर लेकर जाना चाहिए, काफी टाइम हो गया तुम उसको बाहर नहीं लेकर गई, अगर तुम काम करने बैठी तो यहीं पे तुम्हारी रात भी गुजर जाएगी। ये सुनकर मिनहुई तैयार हो जाती है कि मैं उसको बाइक घुमाने के लिए लेकर जाऊंगी। और हमें शिंची दिखाया जाता है जो चैंगची के पास आया होता है, उसे बस ये बताने के लिए कि मैंने तुम्हारे प्रोजेक्ट को रिजेक्ट कर दिया है। चैंगची को तो उस पर बहुत गुस्सा होता है, साथ ही साथ उसकी असिस्टेंट को भी गुस्सा होता है। वो तो कहने लगती है कि आपने मिनहुई के प्रोजेक्ट पर साइन क्यों किया, आपको उसका प्रोजेक्ट पसंद आया था या वो पसंद आई थी? पहले तो शिंची उसकी बात पर कुछ नहीं बोलता। चैंगची जब कोई और बात करने लगता है तो शिंची कहता है कि पहले तो मैं इसकी बात का जवाब दूंगा। वो कहने लगता है कि मुझे ऐसा कोई प्रोजेक्ट नहीं चाहिए था जिसके पीछे वो दो नंबरी से काम करे और किसी को प्रॉफिट भी ना हो, यहाँ तक कि लोगों की जान भी ना बचे। और ये बात सुनने के बाद तो चैंगची वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद शिंची को चूचू की कॉल आती है। वो उसको वीडियो कॉल पे दिखाने लगता है कि मॉम और मैं बाहर आए हुए हैं। तो शिंची भी पूछने लगता है कि तुम लोग कहाँ पर हो, मैं भी वहीं पर आता हूँ और मैं तुम्हें ये सब गेम्स खेल के दिखाता हूँ कि मैं कितना अच्छा खेलता हूँ। और दूसरी तरफ हमें डॉक्टर जाओ के साथ याओ दिखाई जाती है जो अपने लिए ड्रेस सेलेक्ट कर रही होती है। ये देखकर डॉक्टर जाओ से बताने लगते हैं कि तुम्हारे डैड को क्या चीज पसंद है। इस पर याओ से कहने लगती है कि तुम्हें नहीं पता, मैं तुम्हें बताती हूँ मेरे डैड को क्या पसंद है। मेरे डैड को मुझे खुश देखना पसंद है, मतलब अगर मैं अच्छे कपड़े पहनूंगी तो वो भी खुश हो जाएंगे। डॉक्टर जाओ तो उसे देखने लगता है और फिर याओ उसको असल बात बताते हुए कहने लगती है कि मैंने तो वो तुमसे झूठ बोला था, मैं तो तुम्हें यहाँ पर बाहर लेकर आना चाहती थी, चलो अब मेरे साथ शॉपिंग करवा दो ना। डॉक्टर जाओ उसके साथ शॉपिंग करवाने के लिए तैयार हो जाता है। काफी ड्रेसेस वो लेकर आती है पर डॉक्टर जाओ को उनमें से एक भी अच्छा नहीं लगता, तो उसके लिए वो एक अपनी पसंद का ड्रेस सेलेक्ट करता है जिसे लेकर शामू तो बहुत खुश होती है। और फिर वो दोनों वहाँ से वापस जा ही रहे होते हैं। रास्ते में डॉक्टर जाओ को एक शूज की शॉप नजर आती है, वहाँ से वो थर्टी एट साइज का शूज लेने लगता है। ये देखकर तो शामू खुश हो रही होती है कि शायद उसने उसके लिए शूज लिया है, पर वो तो वो शूज मिनहुई के लिए लेता है। और हमें मिनहुई चूचू के साथ दिखाई जाते हैं। चूचू का काफी दिल होता है बाकी चूल्हों को लेने का, पर मिनहुई उसे लेकर नहीं दे रही होती। तभी चूचू के हाथ से बलून्स ऊपर चले जाते हैं। चूचू कहने लगता है कि मामा भी मुझे उतार के देंगी नीचे। जैसे चूचू की बात मानकर मिनहुई बलून्स की तरफ कूदने लगती है। आगे से शिंची आकर उन बलून्स को नीचे ले आता है। चूचू तो शिंची को देखकर बहुत ही खुश हो जाता है और फिर यहीं से तीनों बहुत ज्यादा इंजॉय करने लगते हैं। कभी वो गेम्स खेलने लगते हैं, कभी वो क्या करने लगते हैं। हर तरह का झूला जाकर वो ले रहे होते हैं चूचू के साथ। चूचू को तो इसमें बहुत मजा आ रहा होता है। और फिर लास्ट में चूचू जो इतने ज्यादा गिफ्ट्स वगैरह इकट्ठे करके बैठा होता है और वहाँ से उनके दरमियान से उठकर चूचू कुछ और देखने के लिए चला जाता है। पास में कॉटन कैंडी देखकर शिंची को कुछ फ्लैशबैक्स याद आते हैं। वो उन्हीं की बातें मीनू से करने लगता है। मीनू से कहने लगती है कि तुमने चूचू के लिए इतना सब कुछ किया है, उसे इतने ज्यादा गिफ्ट्स लेकर दिए हैं, तो एक गिफ्ट मैं भी तुम्हें दे देती हूँ। ये कहकर वो कॉटन कैंडी लेने के लिए चली जाती है। और हमें शयो दिखाई जाती है जो अपनी प्रैक्टिस करने के लिए फिर से चैन के पास आ जाती है और चैन को ऐसे ड्रेस में देखकर कहने लगती है कि तुमने स्विमिंग वाला ड्रेस क्यों नहीं पहना। चैन उसे कहते हैं कि आज हम पूल में नहीं जाएंगे ना, क्योंकि मैंने बाहर ही तुम्हें प्रैक्टिस करवानी है। इस पर शामू कहती है कि उतनी सी प्रैक्टिस मुझे आती है तो हम उसको स्किप करके डायरेक्ट इसी पर आते हैं। यहाँ तक कि उसको सांस लेकर भी दिखा रही होती है। ये देखकर चैन कहने लगता है कि तुम क्यूट हो।
इस पर तो शामू और भी खुश हो जाती है और मिनहुई जो शिनची के साथ खड़े होकर कॉटन कैंडी बना रही होती है, चूचू को सबसे छोटी कॉटन कैंडी बना कर देती है और खुद और शिनची को सबसे बड़ी वाली कॉटन कैंडी बनाती है। इसी तरह वो मस्ती तीनों करते हुए वहाँ से जाने लगते हैं और जैसे उस जगह से निकलते आगे से उन्हें आते हुए डॉक्टर जाओ देख लेता है। डॉक्टर जाओ को तो ये बिल्कुल अच्छा नहीं लगता कि वो इस तरह शिनची के साथ खुश है और फिर मिनहुई को आवाज देकर उसको वही वाला शूज गिफ्ट करने लगता है। मिनहुई तो शौक होती है कि ये पहली बार मुझे इस तरह कोई गिफ्ट दे रहा है। और शिनची जो चूचू के साथ आगे चला गया था, चूचू को कहने लगता है कि अपनी मामी को आवाज दो। ये बात सुनकर चूचू भी अपनी माम को आवाज देता है, जिसे सुनकर मिनहुई उनके पास जल्दी आ जाती है। और घर आने के बाद में मिनहुई डॉक्टर जाओ के दिए हुए शूज को देख रही होती है। चूचू भी आकर उन्हें कहता है कि ये डॉक्टर जाओ ने दिए हैं ना, काफी अच्छे शूज हैं। पर शिनची आकर कहने लगता है कि जरा भी उसका टेस्ट अच्छा नहीं है, बिल्कुल तुम्हारी तरह बिल्कुल भी अच्छे शूज नहीं है। मिनहुई को पता लग जाता है कि ये जेलस हो रहा है, उसको और जेलस करवाने के लिए उसके सामने वो शूज पहन भी लेती है, यहाँ तक कि उसको शूज दिखा दिखा कर चल के भी जा रही होती है। और यहीं से हमें पाँच साल पहले का फ्लैशबैक दिखाया जाता है, जहाँ पर एक बच्ची इनके सामने से कुछ फ्लावर्स लेकर आती है और उस फ्लावर की प्राइस पूछने के बाद शिनची कहते हैं कि मैं तो पैसे लेकर ही नहीं आया। ये सुनकर मिनहुई उसके लिए फ्लावर ले लेती है और फिर उसको जब फ्लावर दे भी देती है तो पीछे से एक कपल आता है, उस बच्ची के साथ बदतमीजी करने लगता है, यहाँ तक कि उस बच्ची के हाथ वाले फ्लावर्स भी नीचे फेंक देता है। ये देखकर मिनहुई उस बच्ची को बचाती है और वो आदमी जब मिनहुई से बदतमीजी करने लगता है तो शिनची भी उसको मारने के बाद मिनहुई को लेकर वहाँ से भागता है। वो दोनों इतना भागते हैं उनसे बचने के लिए और वो लोग भी उसके पीछे आ रहे होते हैं। किसी तरह उनसे जान छुड़वा कर वो एक जगह पर छुप तो जाते हैं। उनके सामने वो दोनों आदमी सोचे होते हैं कि वो कहाँ पर गए, अभी नजर क्यों नहीं आ रहे, पर वो लोग तो ये छुप कर सुन रहे होते हैं। और इसी में मिनहुई और शिनची दोनों एक दूसरे के काफी ज्यादा क्लोज आ जाते हैं। ये देखकर शिनची उसे किस भी कर लेता है। मिनहुई तो वहाँ से फौरन भाग जाती है उन आदमियों के जाने के बाद। और यहीं पर हमारा ये पार्ट भी एंड हो जाता है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।